Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस video में मैं क्या डिस्कस करने वाला हूँ उसके पहले मैं एक चीज़ आपसे बोलना चाहता हूँ, और वो ये है कि ये video बहुत इंपॉर्टेंट video है गाइस। आपने शायद रेयरली मुझे देखा होगा ऐसा करते हुए कि मैंने video की शुरुआत में ही अलग से बोला हो कि यार ये video बहुत इंपॉर्टेंट है, बट येस, इस video के लिए मैं अलग से पहले ही आ, ये बात बोलना चाहता हूँ कि ये video बहुत इंपॉर्टेंट है और ये video हर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो आज की डेट में डेटा साइंस और AI की फील्ड में है। So it does not matter कि आज आप मेरे चैनल पे डीप लर्निंग पढ़ रहे हो या एनएलपी पढ़ रहे हो या Machine Learning पढ़ रहे हो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि 20 मिनट आप निकालो अपना टाइम और प्लीज़ ये video देखो। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस video में मैं क्या डिस्कस करने वाला हूँ। सो, मैं पिछले 6-7 सालों से डेटा साइंस पढ़ रहा हूँ और पढ़ा रहा हूँ, और ट्रस्ट मी सब कुछ नॉर्मल था 2022 तक। आ, 2022 के बाद आ, ऐसा लग रहा है जैसे सडनली से सब कुछ बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। आ, 2022 के नवंबर में चैट जीपीटी आया और उसके बाद से ये फील्ड एकदम एक्सप्लोड कर गया है और हर दिन एक नया मॉडल आ रहा है, नए पेपर्स आ रहे हैं, नए टूल्स आ रहे हैं और काफ़ी डर का माहौल है। तो मैंने इस पूरे प्रोसेस में बस एक चीज़ मेक श्योर किया कि मैं बहुत एजुकेटेड रहूँ। तो मैंने बहुत सारे न्यूज़ लेटर्स ज्वाइन कर रखे हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स मैं फॉलो करता हूँ, बहुत सारी जो एमिनेंट पर्सनालिटीज़ हैं मैं उनको फॉलो करता हूँ, सिर्फ ये समझने के लिए कि चल क्या रहा है। और अभी रिसेंटली एक नई चीज़ मुझे दिखाई दी और वो ये है कि सिलिकॉन वैली में जो बहुत सारे AI एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है और उनका ये मानना है कि एक कंप्लीटली नया जॉब टाइटल निकल के आ रहा है जिसको वो लोग AI engineer बुला रहे हैं। सो AI में अभी तक जो जॉब टाइटल्स होते थे वो आपने सुने होंगे शायद, data scientist, data engineer, machine learning engineer, data analyst. But now people are saying कि AI engineer बोल करके एक कंप्लीटली नई फील्ड, नया जॉब टाइटल निकल के आ रहा है और there is a good chance कि अगले डेकेड में ये जॉब टाइटल जॉब मार्केट को डोमिनेट करेगा, uh, इसके बहुत सारे जॉब्स आएंगे और इसमें सैलरीज बहुत अच्छी रहेंगी। तो obviously I am an educator, तो मेरा एक नेचुरल क्यूरियोसिटी डेवलप हुआ आ, कि मैं समझना चाहता था कि ये जॉब रोल क्यों आया मार्केट में और एग्जैक्टली AI engineer होता क्या है। तो ये जो video है इसमें मैं आपको एक बहुत लॉजिकल तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा कि AI engineer होता कौन है उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और वो एग्जैक्टली काम क्या करता है। एंड ट्रस्ट मी, ये video जब आप पूरा देखोगे एंड टू एंड तो not only आपको AI engineer के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाएगा, बट आप साथ ही साथ ये जो पूरा क्रेजी माहौल हो रखा है पिछले एक डेढ़ साल से, उसको भी थोड़ा बेटर डीकोड कर पाओगे। एंड that is why मैंने आपको video की शुरुआत में ही रिक्वेस्ट किया कि please this is an important video. मैं जनरली ऐसा नहीं बोलता हूँ, this is not a clickbait. आप प्लीज़ ये video पूरा देखो और फिर आप कमेंट्स में मुझे बताओ कि आपको क्या लगता है। So enough for the introduction, let's start the video.
अब video को स्टार्ट करने के पहले मैं आपको थोड़ा सा मोटिवेट करना चाहता हूँ कि आपको ये video पूरा क्यों देखना चाहिए। सो, जब मैं रिसर्च कर रहा था इस टर्म के ऊपर कि AI engineer क्या होता है, उसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती हैं, तो मेरे दिमाग में एक क्यूरियोसिटी आई कि क्या इंडिया में भी इस जॉब रोल का डिमांड है या फिर फ्यूचर में होगा। तो मैं गया नौकरी डॉट कॉम पे और मैंने सर्च किया AI engineer, and to my surprise मुझे ऑलरेडी बहुत सारी जॉब पोस्टिंग्स दिखाई दी जहां पर कंपनीज AI engineers hire कर रही है। जैसे ये देखो, इस सर्च के जस्ट थोड़ी देर पहले ही आईबीएम ने ये रिक्वायरमेंट डाली है, फ्यू आवर्स अगो दो दिन पहले एक्सेंचर ने डाली है। और अगर आप इस पेज को स्क्रॉल करो तो you would find gen AI engineer. इस तरह की बहुत सारी आपको ओपनिंग्स दिखाई देंगी throughout India. Second page पे भी अगर आप जाके देखो तो again you would find AI LLM engineer, you would find a lot of such job requirements. तो ये देख के मुझे uh, लगा कि इंडिया में भी इस जॉब रोल के लिए अडॉप्शन स्टार्ट हो चुका है। अब I know आपके दिमाग में क्या कंफ्यूजन हो सकता है, आपके दिमाग में कंफ्यूजन हो सकता है कि ये तो Data Scientist ही हायर कर रहे हैं ना, ये कंपनीज अगर AI engineer hire कर रहे हैं तो they must be hiring data scientist, उनकी वही रिक्वायरमेंट होगी। अ, अभी AI का इतना बज है इसलिए वो उसको AI engineer बुला रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। दोनों जॉब रोल्स में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। Data Scientist कंप्लीटली अलग काम करेगा, AI engineer कंप्लीटली अलग काम करेगा, और वही मैं आपको इस video में समझाना चाहता हूँ। सो, अगर मैं आपको मोटिवेट कर पाया कि क्यों आपको ये video देखना चाहिए, तो now let's start this video and let's discuss in detail कि AI engineer एग्जैक्टली करता क्या है। अब AI engineer की ग्रोइंग इंपॉर्टेंस बताने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देके समझाता हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल ये है कि हम अपनी कंपनी का एग्जाम्पल लेते हैं, CampusX का। सो CampusX पे हम लोगों का एक वेबसाइट है जहां पर हम हमारा एक कोर्स सेल करते हैं, DSMP, Data Science Mentorship Program. अब ये कोर्स बहुत बड़ा है, इसमें अराउंड 500 आवर्स का कंटेंट है। तो मुझे मेरे स्टूडेंट्स की तरफ से ये फीडबैक आया, सजेशन आया। उन लोगों ने बोला कि सर, सिंस आपका कोर्स इतना बड़ा है, बहुत अच्छा होता अगर आपकी वेबसाइट पे यहाँ पर बॉटम में एक चैटबॉट होता।
और ये चैटबॉट ट्रेंड होता आपके कोर्स के पूरे मटेरियल के ऊपर, और कभी भी अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी भी वीडियो में डाउट आता तो वो जाकर के इस चैटबॉट से सवाल पूछ सकता था और आंसर्स ले सकता था। जैसे स्टूडेंट को 33 मिनट्स पे एक डाउट आया तो वो इस चैटबॉट में जाके बोल सकता है कि बताओ भाई सर ने 33 मिनट्स पे क्या समझाया, और ये चैटबॉट आपको रिप्लाई कर पाए। तो मुझे ये आइडिया बहुत पसंद आया। मुझे लगा कि हाँ यार, ये अगर मैं ऐड कर पाऊँ तो मेरे कोर्स का डाउट क्लियरेंस बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अब मैं आपको 5 साल पीछे लेके चलता हूँ कि इस तरह का सिस्टम 5 साल पहले कैसे बनाया जाता था। आई होप आप ऑलरेडी समझ पा रहे हो कि ये सिस्टम बहुत कॉमन चीज है, राइट। मुझे एक चैटबॉट चाहिए। चैटबॉट मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट हर कंपनी को रिक्वायर्ड होता है। आप स्विगी को इमेजिन कर लो, आप ओला को इमेजिन कर लो, आप कोई भी और कंपनी को इमेजिन कर लो, आपको समझ में आ जाएगा कि उस कंपनी को कस्टमर सपोर्ट के लिए चैटबॉट की रिक्वायरमेंट है। तो it's a very common use case जो बहुत पहले से लोग सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। बट 5 साल पहले चलते हैं, पीछे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि 5 साल पहले इस तरह की प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाता था। सो, सबसे पहले क्या किया जाता था कि खूब सारा डेटा इकट्ठा किया जाता था। जैसे मैं क्या करूंगा, मैं अपने ईमेल अकाउंट में जाऊंगा और वहां पर जितने भी मुझे डाउट्स आते रहे हैं पास्ट में और जो भी हम उनको रिप्लाई करते रहे हैं, ये सारा डेटा इकट्ठा करूंगा। ठीक है, इसके अलावा हमने कोर्स में क्या पढ़ाया उसके नोट्स वोट्स इकट्ठा करूंगा और इस डेटा के ऊपर मैं अपना चैटबॉट बनाने की कोशिश करूंगा। अब ऑब्वियसली ये पूरा काम डेटा साइंस के अंदर आता है, तो मुझे एक डेटा साइंस टीम चाहिए पड़ेगी। मे बी 2-3 Data Scientist को मैं हायर करूंगा। अब ये लोग अपना यूजुअल काम स्टार्ट करेगा जो आपने पढ़ रखा है, Machine Learning लाइफ साइकिल। ये लोग स्टार्ट करेंगे प्री प्रोसेसिंग, इसके बाद ये लोग जाएंगे टू जो भी बेसिक चीजें होती हैं, tokenization, lemmatization and what not, algorithms वगैरह पे मॉडल को ट्रेन करेंगे। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारा मॉडल ट्रेन हो चुका है, विच मीन्स कि रिसर्च फेज में हमारा काम खत्म हो चुका है, हमारा जो मॉडल है वो फंक्शन कर रहा है। बट अब एक बहुत बड़ा चैलेंज क्या आता है कि हमें इस मॉडल को हमारी इस वेबसाइट में इंटीग्रेट करना है। अब यहां पर एक बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि ये जो डेटा साइंटिस्ट हैं इनको मॉडल बिल्डिंग तो आता है बट इनको Software डेवलपमेंट नहीं आता, राइट। तो ये लोग इस वेबसाइट में खुद से तो इस मॉडल को इंटीग्रेट नहीं कर पाएंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें रीच आउट करना पड़ेगा हमारी Software डेवलपमेंट टीम के पास या फिर हमारी वेब डेव टीम के पास, और हमें इन बंदों को जाके बोलना पड़ेगा कि देखो हमारा जो डेटा साइंस टीम है उन लोगों ने एक नया मॉडल बनाया है, एक चैटबॉट है, आपका काम है आपको उस मॉडल को वेबसाइट पे इंटीग्रेट करना है, बैक एंड फ्रंट एंड सब आपको देखना है। अब यहां पर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आता है।
प्रॉब्लम आता है कम्युनिकेशन का, राइट? क्या प्रॉब्लम आता है? प्रॉब्लम यह है कि डेटा साइंस वालों को Software नहीं आता और Software वालों को डेटा साइंस नहीं आता। तो इन अ वे आप दो टीम्स को आपस में बात करने को बोल रहे हो जो कि खुद अलग-अलग लैंग्वेजेस में बात करती हैं। तो बहुत मेहनत मशक्कत के बाद किसी तरीके से आप अपने मॉडल को वेबसाइट में इंटीग्रेट करवा लेते हो। टाइम लगता है, बहुत फ्रिक्शन होता है, बट हो जाता है फाइनली ये काम। प्रॉब्लम तब आती है जब आपका Software टीम बोलता है कि we are getting complaints from our customers that the performance of the chatbot is not up to the mark. इसका मतलब यह है कि आपको अपने इस मॉडल को रीट्रेन करना पड़ेगा, which is a very common thing in machine learning. तो आपको क्या करना पड़ेगा, मॉडल को वापस लाके पूरा का पूरा जो ये प्रोसेस था इसको रिपीट करना पड़ेगा और फिर वापस मॉडल को आप भेजोगे to the web dev team. Web dev team फिर से वो पूरी मेहनत करके अपलोड करेगी मॉडल को on the website. So basically फिर से उतना ही टाइम वेस्टेज, उतनी ही परेशानी, और यू नेवर नो कि फाइनली आपका जो मॉडल है वो अच्छा चल रहा है कि नहीं। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कम्युनिकेशन की। तो लोगों को लगा कि फिर इसका सोल्यूशन ये है कि हम बीच में एक और ऐसे बंदे को लेके आए जो इंटरप्रेटर का काम करे। ये एक ऐसा बंदा होना चाहिए जिसको डेटा साइंस भी आता है और इसको Software डेवलपमेंट भी आता है, एंड इफ पॉसिबल इसको क्लाउड कंप्यूटिंग का भी आइडिया हो। और इस जॉब प्रोफाइल को बुलाया जाता है Machine Learning इंजीनियर। कुछ जगहों पे इसको एम एल ऑप्स इंजीनियर भी बोला जाता है। जो लोग एम एल ऑप्स पढ़ चुके हो उनको शायद समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। इस बंदे के बीच में आते ही सारा का सारा काम स्मूथ एंड आउट हो जाता है। डेटा साइंस टीम कम्युनिकेट करती है एम एल इंजीनियर से, एम एल इंजीनियर कम्युनिकेट करता है Software इंजीनियर से, and if there is a communication back वो भी इस पाथ के थ्रू जाता है। और फिर आप इस पूरी चीज के लिए एक पाइपलाइन सॉर्ट ऑफ सेटअप कर देते हो जो कि पूरा चीज ऑटोमेटेड तरीके से हैंडल कर लेता है। तो ये जो पूरा फ्लो है ना, ये है traditional way of building AI based applications. ठीक है, जहां पे आपके पास एक डेटा साइंस टीम होती है, एक machine learning team, machine learning engineers की टीम होती है और एक Software Engineering की टीम होती है। But you can already see as a business owner, if I am the business owner, तो मेरे लिए ये ऑलरेडी थोड़ा हेक्टिक है। तीन टीम्स आपस में काम कर रही है, मुझे इन तीनों को सैलरीज देनी है, and guess what, there is no guarantee कि जो आउटपुट होगा विच इज मेरे चैटबॉट का परफॉर्मेंस, वो अच्छा होगा। इनफैक्ट शायद आपको याद होगा पास्ट में अगर आपने प्री चैट जीपीटी एरा में किसी भी कंपनी की चैटबॉट से बात की होगी तो रिस्पॉन्सेज उतने अच्छे नहीं होते थे, उतने इंटेलिजेंट रिस्पॉन्सेज नहीं होते थे। एंड गेस व्हाट, हमने जो CampusX के लिए चैटबॉट बनवाया वो भी अच्छा नहीं बना। अब क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्यों ये चैटबॉट्स बनाने इतने डिफिकल्ट हैं? There could be multiple issues. First issue ये हो सकता है कि जो डेटा हमारे पास अवेलेबल था, क्योंकि after all machine learning models data के ऊपर बनते हैं, तो जो डेटा हमारे पास अवेलेबल था वो मे बी कम था या फिर गुड क्वालिटी का नहीं था। It could be the case, right? मेरे पास कितने ही ईमेल्स होंगे, तो एक रीजन हो सकता है खराब मॉडल बनने का कि डेटा का अवेलेबिलिटी ही आपके पास अच्छा नहीं है। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि जो एल्गोरिदम्स आपने यूज किए इस मॉडल को बिल्ड करने के लिए, मे बी वो उतने बढ़िया नहीं थे। मे बी आपको एकदम state of the art deep learning models use करने चाहिए थे, जो कि आपने नहीं किया और आपने conventional machine learning techniques use की। That could be one of the reasons. Reason number three could be कि आपने डीप लर्निंग मॉडल्स ट्रेन करने की कोशिश तो की, बट आपके पास हार्डवेयर का कंस्ट्रेंट था। डीप लर्निंग मॉडल्स को खूब सारे डेटा पे ट्रेन करने के लिए आपको जीपीयूज चाहिए, और सबको पता है जीपीयूज आर वेरी कॉस्टली। तो हम तो बहुत लिमिटेड बजट में ये काम कर रहे थे, तो फिर ऑब्वियसली हम जीपीयूज यूज नहीं कर सकते थे, एंड दैट इज वाई हम डीप लर्निंग यूज नहीं कर पाए। And reason number four could be talent. ऐसा भी तो हो सकता है कि मेरी ये जो डेटा साइंस टीम है, जो Machine Learning इंजीनियर्स की टीम है और जो Software इंजीनियर्स की टीम है, they are not capable enough. मैंने जिन बंदों को हायर किया उनके अंदर उतना दम ही नहीं था कि वो इतना सॉलिड चैटबॉट बना पाते। तो इनमें से कोई भी रीजन हो सकता है, इनका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, बट ऐसा पास्ट में बहुत होता आया है कि जब भी इस तरह का कोई प्रोजेक्ट बनता था इंडस्ट्री में, उसके फेलियर के चांसेस ज्यादा होते थे इन कंपैरिजन टू उसके सक्सेस के। और फिर इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने एक चीज आई जिसका नाम है फाउंडेशनल मॉडल्स। और इसके आने के बाद चीजें बहुत बदल गई, और वही मैं आपको बताना चाहता हूं। अब फाउंडेशनल मॉडल्स क्या होते हैं ये समझने के लिए आपको बड़ी टेक कंपनीज के माइंडसेट को समझना पड़ेगा। बड़ी टेक कंपनीज जैसे कि गूगल हुआ, फेसबुक हुआ, माइक्रोसॉफ्ट हुआ, अमेजॉन हुआ, ये जो बड़ी टेक कंपनीज हैं, एक बार इनका माइंडसेट समझते हैं। सो इन बड़ी कंपनीज ने आइडेंटिफाई किया कि because of these four problems जो छोटी कंपनीज हैं वो अपने एआई प्रोडक्ट्स नहीं बना पा रही हैं। ठीक है, जैसे कि CampusX अपना चैटबॉट नहीं बना पाया। तो उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि भाई ट्रेनिंग डेटा की कमी है। उन्होंने बोला यार हमारे पास तो ह्यूज अमाउंट्स ऑफ डेटा है, हमें ये प्रॉब्लम है ही नहीं। एल्गोरिदम्स की कमी है, state of the art models नहीं है। तो उन्होंने बोला यार हम बहुत तगड़ा टैलेंट हायर कर सकते हैं, हर यूनिवर्सिटी के बेस्ट बंदे को ला करके रिसर्च टीम सेटअप कर सकते हैं और मॉडल्स क्रिएट कर सकते हैं। एंड लास्टली हमारे ऊपर कोई हार्डवेयर कंस्ट्रेंट्स नहीं है, मतलब वी कैन एक्चुअली परचेज जितना भी जीपीयू रिक्वायर्ड है। सो अगर हमारे पास ये सारी चीजें हैं ही, तो क्यों ना हम इनको यूज करके एक बहुत बड़ा मॉडल ट्रेन करें।
जो कि बहुत एक्यूरेट हो। और यहीं पे फिर बात आई फाउंडेशनल मॉडल की। फाउंडेशनल मॉडल एक ऐसा मॉडल होता है जो बहुत ह्यूज डेटा पे ट्रेन होता है। मैं आपको बताता हूँ प्रिसाइजली तीन चीजें होती हैं, अ, फाउंडेशनल मॉडल में। First of all, it is trained on huge data, बहुत बड़े डेटा पे ट्रेन होता है। ऑब्वियसली बहुत ज्यादा हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स होती हैं, मतलब लिटरली सुपर कंप्यूटर्स पे आप ट्रेन करते हो इन मॉडल्स को। सेकंड, एक और बहुत तगड़ी चीज होती है फाउंडेशनल मॉडल्स की कि इनके पास वाइड रेंज ऑफ कैपेबिलिटीज होती हैं, मतलब ये कई तरह के टास्क एक साथ सॉल्व कर सकते हैं। एंड थर्ड, कि ये फाउंडेशनल मॉडल्स फाइन ट्यून किए जा सकते हैं, मतलब if I am a small company, मैं इन फाउंडेशनल मॉडल्स को अपने डेटा के ऊपर फाइन ट्यून कर सकता हूँ और अपनी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ। अब ये कॉन्सेप्ट आपको समझाने के लिए मैं एक specific type of foundational model का एग्जांपल लूँगा जिसका आपने बहुत नाम सुना होगा, L L Ms, large language models. Large language models are actually foundational models in the domain of language. और इनको ट्रेन करने के लिए नेक्स्ट वर्ड प्रिडिक्शन का टास्क लिया गया था और पूरे इंटरनेट का डेटा उठा करके बहुत बड़े हार्डवेयर के ऊपर इन मॉडल्स को ट्रेन किया गया। तो उससे क्या हुआ कि इनके अंदर कई तरह की कैपेबिलिटीज आ गई। L L Ms not only अगला वर्ड प्रिडिक्ट कर सकते हैं, they can be used as question answering systems, they can be used for sentiment analysis, text summarization and a lot of other NLP tasks. Because उन्होंने नेक्स्ट वर्ड प्रिडिक्शन के टास्क के, अ, ट्रेनिंग के टाइम लैंग्वेज को बहुत अच्छे से समझ लिया, तो लैंग्वेज रिलेटेड जो भी टास्क हैं वो ये परफॉर्म कर सकते हैं। And the best part about these L L Ms is कि they can be fine tuned. मैं एक एल एल एम को उठा करके उसको अपना डेटा दूँ और अपनी स्पेसिफिक प्रॉब्लम सॉल्व करवा सकता हूँ। तो जैसे ही ये लैंग्वेज मॉडल्स बन गए, ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स बन गए, या फिर आप बोल सकते हो ये फाउंडेशनल मॉडल्स जैसे ही डेवलप हुए, तो गूगल जैसी कंपनीज को एक बहुत बड़ा बिजनेस अपॉर्चुनिटी दिखाई दिया। इन लोगों ने बोला छोटी कंपनीज को कि यार आप एक चैटबॉट बनाने के लिए इतनी मेहनत करते हो, एक डेटा साइंस टीम रखते हो, एक Machine Learning इंजीनियर टीम रखते हो, एक Software Engineering की टीम रखते हो, उसके बाद आप डेटा प्रोवाइड करते हो, काफी टाइम लग करके आपका चैटबॉट बनता है, वो भी उतना बढ़िया नहीं बनता। व्हाट इफ आप अपने डेटा साइंटिस्ट और Machine Learning इंजीनियर्स को हटा दो और उनको रिप्लेस कर दो विथ आवर फाउंडेशनल मॉडल्स। हम आपको एक एपीआई प्रोवाइड करेंगे, और आपके Software इंजीनियर्स क्या करेंगे, इस एपीआई पे हिट करेंगे और पलट करके जो रिस्पॉन्स आएगा हमारे फाउंडेशनल मॉडल से उसको यूज करके आपका चैटबॉट बन जाएगा। नाउ जस्ट इमेजिन, मैं अगर एक छोटी कंपनी का ओनर हूं या सीईओ हूं तो मेरे लिए ये कितनी बढ़िया चीज है। सबसे पहले तो मुझे इतने लोगों की सैलरीज नहीं देनी, कॉम्प्लेक्सिटी कम हो गई, and the best part is कि सक्सेस का चांस बढ़ गया है, बिकॉज ये जो फाउंडेशनल मॉडल्स हैं they are like really good, they are really good. तो अब अगर मुझे एक चैटबॉट बनाना है तो मुझे पूरे डेटा साइंस टीम को हायर करने की जरूरत नहीं है। I just need the software team जो कि इन फाउंडेशनल मॉडल्स के साथ इंटरैक्ट कर करके मेरा चैटबॉट बना देगी। आई रियली होप आपको यहां तक का नैरेटिव समझ में आ गया। आप लोगों ने Software एज अ सर्विस सुना होगा, ये चीज को आप मॉडल एज अ सर्विस बोल सकते हो एक तरीके से। बेसिकली इन कंपनीज ने क्या किया, इन्होंने आपको बोला कि क्यों डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स सॉल्व करने के लिए आप full time data scientist hire करोगे, इंस्टेड आप हमारी जो ब्रिलियंट रिसर्च टीम है उसको रेंट पे ले लो और जितना आप यूज करोगे उतना आप पे करो। So it's a very scalable way of earning a lot of money. और आज की डेट में जो ओपन AI है उसके एपीआईज को लोग इसी तरीके से यूज कर रहे हैं, शायद आपको पता भी होगा। तो गाइज आपको फाउंडेशनल मॉडल्स की एंट्री तो समझ में आ गई। अब एक काम करते हैं, AI engineer का रोल कैसे पिक्चर में आया ये समझने के लिए CampusX का जो एग्जाम्पल हम लोग लेके चल रहे थे उसी को लेके आगे बढ़ते हैं। तो मैंने as the founder of CampusX ये नोटिस किया कि हाँ भाई मार्केट में फाउंडेशनल मॉडल्स आ गए हैं और फाउंडेशनल मॉडल्स को अगर मैं चाहूँ तो यूज़ कर सकता हूँ अपना चैटबॉट बनाने के लिए, राइट। तो मैंने भी सेम काम किया, मैंने सिर्फ कुछ Software इंजीनियर्स हायर किए और मैंने लेट्स से ओपन AI का पेड प्लान ले लिया सो दैट मैं एपीआई कॉल्स मार सकूं, और मैंने इन Software इंजीनियर्स को समझा दिया कि मुझे एक चैटबॉट बनाना है with the help of this foundational model. अब हमारा काम स्टार्ट हुआ। तो सबसे बड़ा और सबसे पहला जो चैलेंज आया वो ये था कि ये फाउंडेशनल मॉडल तो पूरे इंटरनेट के डेटा पे ट्रेन हुआ है, बट हमें एक ऐसा चैटबॉट बनाना था जो हमारे यूज केस के लिए सूटेबल हो, मतलब CampusX के डेटा के ऊपर चैट कर पाए। तो सबसे पहला जो चैलेंज था वो था फाइन ट्यूनिंग करना, राइट। फाउंडेशनल मॉडल को फाइन ट्यून करना सो दैट वो हमारे डेटा के हिसाब से चैट जनरेट कर पाए। अब ये काम किसके ऊपर डलेगा, सिंस अब कोई Data Scientist तो है नहीं पिक्चर में, तो ये काम इस Software इंजीनियर को ही करना पड़ा। इसको ही हमारा डेटा लेकर के फाइन ट्यूनिंग करनी पड़ी।
ठीक है, फाइन ट्यूनिंग हो गई, हमारा चैटबॉट ऑपरेशनल हो गया, काम कर रहा है। फिर हमें यूजर से थोड़ा फीडबैक आया कि भाई कुछ हेलुसिनेशंस होते हैं, मतलब कभी-कभी कुछ ऐसा आउटपुट बोलता है हमारा चैटबॉट जो रियल नहीं है, गलत है, और बहुत कॉन्फिडेंटली बोलता है। तो थोड़ा स्टडी करने के बाद पता चला कि हाँ भाई ये प्रॉब्लम तो सारे एल एल एम्स में है, तो दैट इज वाई ये प्रॉब्लम हमें भी आ रहा है। अब इसको कौन रेक्टिफाई करेगा? अगेन ये Software इंजीनियर। ये बेचारा जा करके थोड़ा एडवांस्ड प्रॉम्प्टिंग टेक्निक्स पढ़ा कि कैसे हम थोड़ा और एफिशिएंटली प्रॉम्प्ट कर सकते हैं एल एल एम्स को। ये जा करके रैग जैसी टेक्निक पढ़ रहा है टू रिड्यूस हेलुसिनेशंस। तो ये चीज़ें करने के बाद थोड़ा हेलुसिनेशन कम हुआ। उसके बाद पता चला कि सिंस ये चैटबॉट थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है तो आपको मल्टीपल एपीआई कॉल्स लेने पड़ते हैं, जो अगर आप खुद से कोड करने जाओ तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। थोड़ा रिसर्च करके पता चला कि भाई ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं लाइक लैंगचेन, जिनको यूज़ करके आप बहुत एफिशिएंटली ये नेस्टेड और हायरार्किकल, अ, एपीआई कॉल्स मार सकते हो। तो अगेन ये काम किसका है? इस Software इंजीनियर का। मैंने इसको बोला कि जाओ भाई लैंगचेन सीखो सो that आप थोड़ा एफिशिएंटली ये चैटबॉट बिल्ड कर पाओगे। उसके बाद अगला चैलेंज आया कि जब हमने फाइनली एक दो महीने चला करके देखा इस चैटबॉट को, तो पता चला कि ये तो बहुत कॉस्टली पड़ रहा है, बिकॉज ये जो एपीआई का कॉस्ट है वो बहुत हाई है। तो हम लोग बैठे सोचने के लिए कि कैसे हम कॉस्ट को नीचे ला सकते हैं, तो पता चला कि rather than using open AI का, अ, एपीआई या फाउंडेशन मॉडल, व्हाट इफ हम कोई ओपन सोर्स मॉडल यूज करें, राइट। तो मैंने फिर इसी Software डेवलपर को बोला कि जाओ भाई हगिंग फेस जैसे प्लेटफॉर्म पे जाओ और वहां पर जाकर के सारे ओपन सोर्स एल एल एम्स को कंपेयर करो और डिसाइड करो कि हम कौन से ओपन सोर्स एल एल एम के साथ काम कर सकते हैं। तो बेचारा गया समझने के लिए कि ओपन सोर्स एल एल एम्स को कैसे कंपेयर किया जाता है, what are the metrics, evaluate कैसे किया जाता है। पढ़ के बेचारा एक ओपन सोर्स मॉडल सेलेक्ट करके लाया। अब अगला बड़ा चैलेंज है कि उसको आपको उठा करके अपने क्लाउड सर्विस पे डालना है, उसके अराउंड एपीआई लेयर क्रिएट करना है, उससे अपने Software को कनेक्ट करना है। बेसिकली इसको आप एल एल एम ऑप्स बुला सकते हो। तो ये काम भी अब कौन करेगा? यही बेचारा Software इंजीनियर। फिर पता चला कि कुछ बहुत मैनेज सर्विसेज आ गई है मार्केट में, जैसे कि अमेजॉन बेडरॉक, व्हाट इफ हम वो सर्विसेज यूज करें। और इस पूरे प्रोसेस में इस बंदे को ये सारी चीज़ें करने के अलावा बहुत अप टू डेट रहना पड़ता है, बिकॉज डेली बेसिस पे इतने सारे एडवांसमेंट्स हो रहे हैं कि कल को कुछ ऐसा नया आ सकता है जिससे हम ड्रास्टिकली कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं, परफॉर्मेंस इंप्रूव कर सकते हैं। तो नटशेल में अगर आप सोचो तो ये जो बंदा है जिसको मैंने हायर किया था एज अ Software डेवलपर, वो precisely software engineering, core software engineering का काम ज्यादा कर नहीं रहा है। हालांकि वो आज भी programming कर रहा है, बट वो जो programming है वो एक कंप्लीटली अलग स्टैक पे है, और इस स्टैक को आप AI स्टैक बुला सकते हो, और इसी इंजीनियर को हम AI engineer बुलाते हैं। AI engineering is nothing but a software developer और software engineer working on the AI stack. और ये कोई नई बात नहीं है, पास्ट में भी ये हो चुका है। सबसे पहले Software डेवलपर्स ही थे, Software इंजीनियर्स ही थे। जब वो लोग वेबसाइट डेवलपमेंट का काम करने लगे एक कंप्लीटली अलग स्टैक पे, तो हम उनको वेब डेवलपर्स बुलाने लगे। जब यही software developers cloud computing type के प्लेटफॉर्म पे काम करने लगे एक अलग स्टैक पे, तो हम उनको डेवॉप्स बुलाने लगे। जब ये लोग एंड्रॉइड टाइप के प्लेटफॉर्म के लिए ऐप्स बनाने लगे तो हम इनको मोबाइल ऐप डेवलपर्स बुलाने लगे। तो Software डेवलपर में एक नया ब्रांच क्रिएट हो रहा है आज की डेट में, जहां पर एक AI एप्लीकेशन को कैसे बनाना है और कैसे चलाना है with the help of a foundational model, ये काम जो इंजीनियर्स करेंगे फ्यूचर में हम उन्हीं इंजीनियर्स को AI इंजीनियर्स बुलाएंगे। I really hope बहुत लंबा रास्ता लेकर के मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि AI engineer कौन होता है। I really hope आपको ये बात समझ में आ गई। सो नटशेल में जिस तरीके से ट्रेडिशनल AI सॉफ्टवेयर बनाने के लिए Data Scientist और Software इंजीनियर के बीच में ML engineer की जरूरत पड़ी, सिमिलरली फ्यूचर में ऐसा होगा कि फाउंडेशनल मॉडल्स और Software इंजीनियर्स के बीच में एक बहुत स्पेशलिस्ट रोल की जरूरत पड़ेगी, जिसको हम AI engineer बुलाएंगे। ठीक है, ये वो बंदा होगा जो होगा तो Software डेवलपर ही, Software इंजीनियर ही, बट इसको AI स्टैक का बहुत तगड़ा नॉलेज होगा। ठीक है, मैं एक बार आपको जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताता हूँ जो मुझे लगता है कि ये इंजीनियर फुलफिल करेगा किसी ऑर्गेनाइजेशन में। सबसे पहले फाइन ट्यूनिंग का इसको आइडिया होगा, किसी भी फाउंडेशन मॉडल के साथ अपने डोमेन स्पेसिफिक टास्क के लिए फाइन ट्यूनिंग ये बंदा कर पाएगा। बेसिक नो हाउस नो हाउस इसको पता होंगे एलएलएम्स के बारे में कि एलएलएम्स में क्या-क्या टेक्निकलिटीज होती हैं, क्या-क्या मैट्रिक्स होते हैं, उनको कैसे इवैल्यूएट किया जाता है, कैसे कंपेयर किया जाता है, ये सारी चीजें इसको पता होंगी। टूलिंग के बारे में इसको काफी आइडिया होगा, tools like LangChain, LlamaIndex, AWS Bedrock, इस तरह की टूलिंग जिनके हेल्प से ये एलएलएम applications बनेंगे, इसका काफी आइडिया होगा इस बंदे को। प्रॉम्प्टिंग का काफी नॉलेज होगा, जो भी प्रॉम्प्टिंग टेक्निक्स होती हैं, one shot, zero shot, few shot, chain of thoughts, इन सब का आइडिया रखेगा ये।
एल एल एम ऑप्स बोल के एक नई फील्ड बन रही है, जैसे एम एल ऑप्स होता है, सिमिलरली एल एल एम ऑप्स बोल के एक नई फील्ड बन रही है। There is a good chance कि हमारा ये जो AI engineer होगा उसको इस फील्ड के बारे में भी काफी नॉलेज होगा। एंड लास्टली उसका एक और बहुत स्पेशल काम होगा कि वो काफी पढ़ते रहेगा और काफी रिसर्च करता रहेगा और काफी अपडेटेड रहेगा, बिकॉज ये पर्टिकुलर जो फील्ड है AI engineer वाली, ये बहुत तेजी से एडवांस कर रही है। तो यहाँ पर ऐसे लोगों को बहुत खोजा जाएगा जो अ, बहुत अप टू डेट रहते हैं अ, जो भी करंट एडवांसमेंट्स हैं उनसे। तो इन शॉर्ट मेरा प्रेडिक्शन है कि ऑर्गेनाइजेशंस में जो करंट Software डेवलपर्स हैं वही कुछ सालों में AI engineer बन जाएंगे, और जो अगले जनरेशन के Software डेवलपर्स हैं, बेसिकली जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं अभी, वो कॉलेज टाइम से ही बहुत स्पेशलाइज तरीके से प्रिपेयर करेंगे फॉर AI engineer का जॉब रोल, और कोर्सेज आने लग जाएंगे मार्केट में, और ये पर्टिकुलर जॉब रोल बहुत मेन स्ट्रीम हो जाएगा। This is my prediction. एक चीज शायद आपको और अच्छे से समझ में आ गई होगी कि ये जो AI engineer का जॉब रोल है ये एक Data Scientist के जॉब रोल से काफी अलग है। Data Scientist का जो जॉब रोल है वो इस लेवल पे ऑपरेट करता है, रिसर्च लेवल पे, और Data Scientist का काम होता है मॉडल बिल्डिंग एंड मॉडल का ट्रेनिंग। उसके पीछे क्या मैथ्स लग रही है, किस तरीके से आप मॉडल्स बनाते हो, what are the different architectures, उस लेवल पे काम करेगा Data Scientist और वो मॉडल बना करके दे देगा। AI engineer जो है वो एप्लीकेशन लेवल पे काम करेगा कि हम कैसे उस मॉडल को यूज करके एफिशिएंटली एक AI पावर्ड Software बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप इन्फरेंस लेवल पे काम कर रहे हो, ठीक है। आपका कंसर्न नहीं है कि मॉडल ट्रेन कैसे हुआ, what are the architectures that are being used. आपका सिर्फ एक सोल फोकस है कि जो मॉडल मुझे दिया जा रहा है उससे मैं बेस्ट Software कैसे बना पाऊं जो AI पावर्ड हो, ठीक है। तो अभी ऐसा हो सकता है कि थोड़ा बहुत ओवरलैप आपको देखने को मिले। इसका मतलब यह है कि अभी नियर फ्यूचर में आपको जो ओपनिंग्स दिखाई देंगी AI engineer की, वहां पे ऐसा हो सकता है कि आपको ये लिखा मिले कि हम तो भाई ऐसे AI engineers को हायर करेंगे जिनको Machine Learning का आइडिया हो, डीप लर्निंग का आइडिया हो, मॉडल्स बिल्ड करना आता हो। बट मुझे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में दो तीन सालों के बाद जब ये इंडस्ट्री थोड़ा मैच्योर कर जाएगी तो यहाँ पर अब्स्ट्रैक्शंस आ जाएंगे। इसका मतलब ये है कि Data Scientist पूरा अपना काम करके मॉडल बना के दे देगा और फिर उस मॉडल से इन्फरेंस करके AI engineer Software बनाने का काम करेगा। दोनों के बीच में ओवरलैपिंग बहुत रिड्यूस हो जाएगा और फ्यूचर में जो जॉब ओपनिंग्स होंगी वहां पर शायद आपको ये ना देखने को मिले कि AI engineer से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि उसको डीप लर्निंग, Machine Learning सबका बेसिक्स पता हो। तो ये एक चीज और है जो मैं प्रिडिक्ट करना, आ, चाहूंगा। सो गाइज आई होप मैं आपको समझा पाया कि ये जो नया जॉब रोल निकल के आ रहा है वो क्यों निकल के आ रहा है, उसके पीछे का रीजनिंग क्या है, वो शायद मैं आपको समझा पाया। अब एक लास्ट चीज और, सिंस मैं टीचर हूँ तो ये मेरा काम है कि मैं समझूं आपको कहाँ पे डाउट आ सकता है। मुझे लग रहा है आपके दिमाग में एक डाउट अभी आया हुआ है, और वो डाउट ये है कि थोड़ी देर पहले मैंने ये बोला कि फाउंडेशनल मॉडल्स आ करके डेटा साइंटिस्ट्स और Machine Learning इंजीनियर्स को हटा रहे हैं, उनको रिप्लेस कर रहे हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि फ्यूचर में डेटा साइंस का जॉब नहीं रहेगा, Machine Learning इंजीनियर्स का जॉब नहीं रहेगा, सिर्फ लोग फाउंडेशनल मॉडल्स यूज करेंगे, AI engineers होंगे और Software डेवलपर्स होंगे? The answer is no. So foundational models जो होते हैं वो होते तो बहुत पावरफुल हैं, बट वो बहुत स्पेसिफिक, नॉट स्पेसिफिक एक्चुअली, बहुत जनरल टाइप की प्रॉब्लम्स को ही सॉल्व कर पाते हैं, राइट? जैसे अगर आपका एक लैंग्वेज बेस्ड फाउंडेशन मॉडल है, एलएलएम है, तो वो लैंग्वेज से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है, ठीक है। बट क्या आपको ऐसा लगता है कि डेटा साइंस में सिर्फ लैंग्वेज रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं? नहीं। मैं आपको एक कंपनी का एग्जांपल देता हूँ और वो कंपनी है स्विगी। स्विगी का एग्जांपल मैं इसलिए ले रहा हूँ बिकॉज स्विगी का data science is very very good और वो लोग काफी अच्छे ब्लॉग्स पब्लिश करते हैं अपनी वेबसाइट पे ये समझाने के लिए कि उन्होंने अपने बिजनेस में डेटा साइंस कैसे इंप्लीमेंट किया है। मैं आपको बस कुछ यूज केसेस बताता हूँ स्विगी के अंदर। जैसे स्विगी ने एक और प्रॉब्लम के ऊपर काम किया है डेटा साइंस लगा करके, वो है assignment and routing optimization for Swiggy Instamart delivery. मतलब किस राइडर को ऑर्डर दिया जाएगा डिलीवर करने के लिए और वो किस रूट से जाकर के <clears throat> डिलीवर करेगा, ये Machine Learning के थ्रू पता किया जाता है। अब ये जो है ना, ये एक बहुत स्पेसिफिक प्रॉब्लम स्टेटमेंट है जो एलएलएम सॉल्व नहीं कर सकते। एक और एग्जांपल लेते हैं, using deep learning to detect dissonance between address text and location. तो कभी-कभी क्या होता है कि यूजर जो एड्रेस देता है और गूगल मैप्स जो एड्रेस बताता है उसके बीच में डिफरेंस होता है। व्हाट इफ आप ये डिफरेंस प्रिडिक्ट कर, कर पाओ? तो ये काम भी स्विगी की डेटा साइंस टीम ने कर रखा है। And again it is an example of a problem statement जहां पे एलएलएम्स इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते। एलएलएम्स कुछ जनरल सी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, like sentiment analysis, next word, uh, prediction, question answering, but वो इतना स्पेसिफिक यूज केस जो किसी कंपनी का है उसको सॉल्व नहीं कर सकते। I give you two more examples. Uh, FoodNet, simplifying online ordering with contextual food combos.
मैंने जो खाना ऑर्डर किया उसके साथ एग्जैक्टली क्या खाने का कॉम्बिनेशन सजेस्ट किया जा सकता है based on my database. That is again a very specific problem जिसको सॉल्व करने के लिए एलएलएम्स आपके काम शायद ना आ पाए। And the last one is predicting food delivery time at cart. जब आप किसी दुकान को ऑर्डर देते हो तो वहां पे पहले से आपको बताया जाता है कि लगभग लगभग कितना टाइम लगेगा। अगेन समथिंग जो बहुत सारे इंटरनल फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, जो मुझे नहीं लगता एलएलएम सॉल्व कर सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि डेटा साइंस में दो तरह की प्रॉब्लम्स होंगी। एक होंगी जनरल काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स, जैसे कि चैटबॉट बनाना, सभी कंपनीज को इसकी रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, या फिर डिमांड फॉरकास्टिंग, हालांकि इसके ऊपर मैंने अभी तक कोई बहुत सॉलिड एलएलएम नहीं देखा है, या फिर रिकमेंडर systems बनाना। ये कुछ ऐसे यूज केसेस हैं जिनका काम सभी कंपनीज को लगता है। तो इन प्रॉब्लम्स को टैकल करने के लिए मे बी फ्यूचर में आपको दिखाई देंगे foundational models, but there would be some very specific problems, very specific problems. जैसा मैंने अभी आपको स्विगी के, के केस में दिखाया कि आप बहुत अपनी छोटी-छोटी बिजनेस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते हो with the help of data science. अब ये काम करने के लिए आप एलएलएम्स या फिर फाउंडेशनल मॉडल्स यूज नहीं कर पाओगे because this is a very specific problem to your business. तो जो ये स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स होंगी इनको सॉल्व करने के लिए यही ट्रेडिशनल जो तरीका है, डेटा साइंस को हायर, Data Scientist को हायर करो, Software डेवलपर्स हैं ही आपके पास, बीच में एक Machine Learning engineer को बिठाओ और इस पूरे फ्लो को एग्जीक्यूट करो, ये काम होता रहेगा। बट ये जो कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, चैटबॉट बनाना एक्सेट्रा, इस तरह की प्रॉब्लम्स के लिए आप ये नया फ्लो यूज करने लग जाओगे जहां पे फाउंडेशनल मॉडल्स आ जाएंगे और आपको एक AI engineer की जरूरत पड़ेगी जो एक Software इंजीनियर के साथ बैठ करके आपका पूरा AI पावर्ड एप्लीकेशन बना सकता है। सो नटशेल में आपका पूरा जो डेटा साइंस का फील्ड है वो ऐसे दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। एक ट्रेडिशनल तरीका जिस तरीके से अभी तक बन रहा था, अ, Software, अ, AI पावर्ड, और दूसरा ये नया तरीका जहां पे फाउंडेशनल मॉडल्स आ गए। तो अब ये आपका डिसीजन है कि आप Data Scientist के रास्ते जाना चाहते हो या फिर आप AI engineer के रास्ते जाना चाहते हो। By the way, data scientist अगर आप बनोगे तो देयर इज अ चांस कि आप किसी बड़ी कंपनी में फाउंडेशनल मॉडल बनाने वाली टीम में भी काम कर सकते हो, राइट। आपका Placement ओपन एआई में भी तो हो सकता है, मतलब वैसा भी तो सोचा जा सकता है ना। तो ये बस अब आपको क्लैरिटी रखनी है। तो आई रियली होप इस पूरे video के थ्रू मैं थोड़ी क्लैरिटी ला पाया। ये जो पिछले एक डेढ़ साल से ये क्रेजी माहौल हो रखा है, हर अगले दिन एक नया पेपर आ रहा है, नया टूल आ रहा है, डेविन जैसे वीडियोस आ रहे हैं और समझ नहीं आ रहा है कि चल क्या रहा है इस फील्ड में।
मेरा आइडिया यही था कि मैं इस video के थ्रू थोड़ा क्लैरिटी लाना चाहता था, एक पिक्चर क्लियर करना चाहता था। I really hope मैं कर पाया। अब बस एक लास्ट क्वेश्चन, अ, का आंसर मैं आपको देना चाहता हूँ कि should you become an AI engineer? क्या आपको AI engineer बनना चाहिए या नहीं? अगेन मैं ये आंसर नहीं कर सकता, ये आंसर आप ही को करना पड़ेगा, because आपको पता है कि आपके स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस क्या हैं। बट मैं आपको एक चीज बता सकता हूँ और वो ये है कि इसका डिमांड बढ़ेगा अभी, ऑब्वियसली डिमांड तो बढ़ेगा क्योंकि आपको दिख ही रहा है कितने लोगों के मुंह से अभी AI निकल रहा है, राइट? तो डिमांड बढ़ेगा, बट जो सप्लाई है, मतलब पढ़े लिखे काबिल AI engineers की, वो अभी बहुत कम है। ऑब्वियसली बात है, बिकॉज बहुत लोगों को पता ही नहीं है, डेफिनेशन ही नहीं पता कि AI engineer क्या होता है। तो लोग पढ़ा भी नहीं रहे हैं इस कोर्स को, तो फिर लोग पढ़ भी नहीं रहे हैं इस कोर्स को। तो इन शॉर्ट बहुत कम इंडिविजुअल्स अभी हैं जो इसको सीरियसली ले रहे हैं और ये स्किल डेवलप कर रहे हैं। तो इकोनॉमिक्स तो सिंपल सी बात बोलता है कि अगर डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है तो प्राइसेस ऊपर जाएंगे। प्राइसेस से मेरा मतलब है सैलरी। तो my prediction is for the next five years ये जॉब रोल पहले तो इंपॉर्टेंट होता जाएगा, नंबर ऑफ जॉब्स बढ़ते जाएंगे, जिसकी वजह से सैलरीज बढ़ेंगी। उसके बाद फिर सबको पता चल जाएगा कि भाई AI engineer बहुत तगड़ी चीज है, तो सब लोग पढ़ने लगेंगे, तो सप्लाई बढ़ जाएगी, डिमांड घटने घटने लग जाएगा, सैलरी स्टेबलाइज हो जाएंगी, जो सबके साथ होता है। एक टाइम पे जावा डेवलपर्स को भी बहुत पैसा मिलता था, वेब डेवलपर्स को भी बहुत पैसा मिलता था, तो ये हर किसी के साथ होता है। करेंटली हम इस टेक्नोलॉजी के राइजिंग वाले, अ, कर्व पे हैं और मुझे लगता है कि ये फाइव इयर्स तक तो चलेगा। अब आपको AI engineer बनना चाहिए या नहीं, और एग्जैक्टली अगर आप बनना चाहते हो तो कैसे बना जाए, क्या रोड मैप फॉलो किया जाए, अगर आप ये जानने में इंटरेस्टेड हो तो मैं आपके साथ वो step by step tutorial share कर सकता हूँ मेरे नेक्स्ट video में। बट वो मैं तभी करूंगा जब आप मुझे कमेंट में लिख के बताओगे कि आपको उसकी ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि आपको उसकी ज़रूरत नहीं है तो फिर मैं वो video नहीं बनाऊंगा। So that's it for the video guys. I really hope इस video के थ्रू मैं थोड़ा वैल्यू क्रिएट कर पाया आपकी लाइफ में। अगर आपको ये video पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ do subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट video में। बाय।